लोकसभा अध्यक्ष ओम बिड़ला ने आज नई दिल्ली में चौथे ऑडिट दिवस के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि लोकतंत्र तभी सशक्त बनता है जब वित्तीय अनुशासन मजबूत और पारदर्शी हो। उन्होंने विशेष रूप से भारत में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक संस्था कैग की भूमिका को सराहा और कहा कि इसके कारण वित्तीय पारदर्शिता और अनुशासन को सफलतापूर्वक लागू किया गया है। लोकसभा अध्यक्ष ने विश्वास जताया कि आने वाले समय में भारत का कैग दुनिया का मार्गदर्शक बनेगा और भारत के ऑडिट सिस्टम को अन्य देशों द्वारा अपनाया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि कैग की सशक्त भूमिका से भारत को वित्तीय अनुशासन में एक नई दिशा मिलेगी।
मुझे आशा है सीएजी बदलती परिप्रेक्ष्य के अंदर भारत का सीएजी दुनिया का मार्गदर्शक बनेगा और हमारी ऑडिट प्रणाली को दुनिया के देश अपनाएँगे, हमारे सिस्टम को भी और हमारे डेमोक्रेटिक सिस्टम के माध्यम से किस तरीके से प्रतिपक्ष के और सभी दल के मान्य सदस्य हर ऑडिट पेरे पर संसद के अंदर भी और संसदीय समितियों के अंदर भी समीक्षा कर सकते हैं। ये दुनिया के अंदर भारत के लोकतंत्र के लिए बहुत भूमिका रहेगी।
इस अवसर पर भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक गिरीश चंद्र मुर्मू ने बताया कि उनकी संस्था ने राज्य वित्तीय प्रबंधन की गुणवत्ता सुधारने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। कैग ने राज्य सरकारों के वित्तीय प्रबंधन में पारदर्शिता और सुधार लाने की दिशा में महत्वपूर्ण कार्य किए हैं।